जे हिंदे मेरे प्यारे साथियों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सक्सेस वर्ल्ड आम सेक्यू चैनल पर तो दोस्तों आज किस वीडियो में ब्याहर प्लिस कॉंस्टबल की नई भरती के लिए इतिहाज के लगभग 45 अति मैत्पुन प्रसनों को लेकर आए हैं तो आ तो चलिए सुरुवात करते हैं आज के प्रसनों से पहला प्रसन है भारतिय सिविल सेवा के जन्मदाता कौन है बिल्कुल एकजाम में पूछा जाने वाला प्रसन है फटा फट से आंसर करते जाएंगे भारतिय सिविल सेवा के जन्मदाता कौन है तो पहले प्रसन का आंसर जोई बच्चे लाइफ चेट में लॉड कार्णवालिस को दिये हैं आपका बिलकुल सही जबाब है लॉड कार्णवालिस को भारतिय सिविल सेवा का जर्मदाता कहा जाता है दूसरा प्रस्ण है बक्सर के युद में अंग्रेज के सेना पती कौन थे चले दूसरे के लिए फ प्रस्ण है और अगर आप लोग इसमें से 35 प्रस्णों का भी सही सही आंसर देते हैं तो समझ जाएए आप लोगों के त्यारी बहुत ही बेतरिन है इसी तरह से आप लोग आगे की त्यारी करते जाए तो दूसरे प्रस्ण का आंसर जोई बच्चे लॉड हेक्टर मुनरो क कब होता है 1764 में होता है एक पूछायाता है प्लासी का यूद तो 23 जून 1757 को प्लासी का यूद होता है और इसमें अंग्रेज के सेनापती कौन थे तो रौवर्ड कलाइब थे जितने भी आपको एक्ष्टाफेक्ट बताते हैं ध्यान पुर्वक सुनें आगे देखें इलहा बाद की प्रथम संधी कब की गई थी और देखें आप लोग लाइब चेट में एक दूसरे से ज़्यादा बाते ना किया करें आप लोग अपने प्लाई पर फोकस करें चली आंसर करेंगे इलहा बाद की प्रथम संधी कब होती है तो इसका सही जबाब जोई बच्चे 12 संस्थापक कौन था सोच समझकर आंसर देना है भारत में पुर्तगाली राजी का संस्थापक कौन था तो इसका सही आंसर है बी ओप्चन फ्रांसिसको डी अलमीडा ये भारत में पुर्तगाली राजी का संस्थापक था जयान रखना है वास्को डी गामा भारत आने वाला पहला पुर्तगाली यात्री था जो कि 1498 SP में आया था सिक धर्म में संगत धर्मसाला एबं पंगत जिसको लंगर का जाता है इसका प्रचलन किसने शुरू किया था चले फटाफट से पांच के लिए आंसर बताएंगे तो ये किसके द्वारा किया गया था गुरू नानक देव के द्वारा सी ओप्सन जोई बच्चे दिये हैं बिल्कुल सही जबाब है गुरू नानक देव सिक्खो के पाले गुरू थे गुरू गोविन सिंग सिक्खो के दसवे गुरू थे और गुरू गोविन सिंग नहीं 1699 इस्पी में खालसा पंद की अस्थापना की थी डच लोग कहां के निवासी थे चलिए आंसर करेंगे छे के लिए डच लोग कहां के निवासी थे तो इसका सही जबाब है निदरलेंड डच लोग निदरलेंड के निवासी थे श्री अकाल तक्त साहिब की अस्थापना किया था चलिए आंसर बताएंगे श्री अकाल तक्त साहिब के अस्थापना किस गुरू के द्वारा किया गया था और देखे जो भी स्ट्वेंच चनल पर पहली बारा है आपको बता दे ये कलास आपको डेली रात साड़े आड़ वजे लाइब चेट के साथ मिलते हैं तो आप लोग टाइमिंग को ध्यान रखें तो साथवे प्रसन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए गुरू हर गोविंद साहिब जी के द्वरा स्री अकाल तक्त साहिब के स्थापना किया गया था हिंद की चादर के नाम से किसे जाना जाता है? चलिए आंसर बताएंगे हिंद की चादर के नाम से किसे जाना आता है तो गुरू तेग भादूर को जाना जाता है ब्लू वाटर पॉलिसी को किसने लागो किया था और इसका पीडियेप आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगा टेलिग्राम का लिंक इसी वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है चलिए आंसर बताएंगे ब्लू वाटर पॉलिसी को किसने लागो किया था तो इसका सही जबाब है फ्रांसिस्को डी अलमीडा के द्वारा लागो किया गया था फ्रांसिस्यों ने प्रथम फैक्ट्री कहां अस्थापित किया था तो बिलकुल सही जबाब दी आप लोग सूरत में फ्रांसिस्यों ने प्रथम फैक्ट्री सूरत में लगाया था कोलकाता सहर की अस्थापना किसने किया था बिलकुल टॉप लेबल का प्रस्ण है चलिए आंसर करते जाएंगे देखे कोलकाता जो है ये हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है और इस सहर के अस्थापना किसके दुआरा क्या गया था तो जौब चारनौक के दुआरा याद रखना है ए उप्षन इसका सही आंसर है इस्ठ इंडिया कंपणी की अस्थापना कब हुई थी दिखे पूछा आता है है उजयन छीपरा नदी के किनारे है इन सभी प्रसनों को द्यान रखें तो इस्ट इंडिया कंपनी के स्थाफना आप सभी जानते हैं 1620 में A option C option इस प्रसंद का बिल्कुल सही आंसर है प्रथम फ्रांसेसी गवर्नर कौन था? चलिए आंसर करेंगे प्रथम फ्रांसेसी गवर्नर कौन था? तो जोई बच्चे डूपले को दिये हैं आपका बिल्कुल सही जबाब है डूपले प्रथम फ्रांसेसी गवर्नर था भारत में अस्थानिय स्वासासन के जनक किसे माना जाता है? चलिए 14 के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे दिखे प्रस्ण भले ही एजी लग रहा आपको लेकिन यकिन मानिए यही सब प्रस्ण एकजाम में पूछा आता है चलिए आंसर करेंगे भारत में अस्थानिय स्वासासन के जनक कौन है? तो दिखे इसका सही जबाब है लौड रीपन लौड रीपन को भारत में अस्थानिय स्वासासन का जनक कहा जाता है और भारतिय रिल्वे का जनक बोलायाता है लौड डलो जी को ध्यान रखना है लौड करजन के सासनकाल में क्या हुआ था? 1905 में बंगाल का बिभाजन होता है चलिए आगे बढ़ते हैं 15 नमबर में है बक्सर का यूद किस वर्ष हुआ था? चलिए फटापट चे आंसर बताएंगे अभी हम लोगों ने पढ़ा कि बक्सर का यूद जो हुआ था इसमें अंग्रेज के सेनापती कौन थे? तो हेक्टर मुन्रो थे और प्लासी का यूद होता है 23 जून 1757 को और इस यूद में अंग्रेजों के सेनापती कौन थे? तो रोबर्ट कलाइब थे तो यहाँ पे इसका सही जबाब किया होगा आप्शने 1764 में बक्सर का यूद होता है बंगाल में द्वेद शासन के स्थापना किसने किया था? तो याद कर लिजे लौड कलाइब ने बंगाल में द्वेद शासन के स्थापना किसने किया था? तो लौड कलाइब ने भारत में अंग्रेजी राजे के वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? प्रस्ण को ध्यान से पढ़िए भारत में अंग्रेजी राजे के वास्तविक संस्थापक बताना है किसे माना जाता है तो आप लोग याद कर लेजिए वारेन हैस्टिंग्स को माना जाता है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था चलिए आंसर करेंगे फटाफट से भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था तो देखिए अगर प्रथम गवर्नर जनरल पूछे तो लौड विलियम बेंटिक और प्रथम वाइसराय पूछे तो लौड केनिंग दोनों को ध्यान रखना है इंपोर्टेंट है तो अठारा का आंसर किया होगा भी ऑफशन सी लौड विलियम बेंटिक आगे देखिए भारत का प्रथम वाइसराय कौन था फटा-फटसे आप सभी उननिस के लिए आंसर करेंगे भारत का प्रथम वाइसराय कौन था और इसका पीडिये अब आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगा टेलि हम्मूरावी कहां का सासक था, चलिए फुटापट से आंसर बताएंगे, हम्मूरावी कहां का सासक था, तो ये बेबी लोन का सासक था, और सिकंदर की मिर्तियों कहां होती है, यही बेबी लोन में पूछा आता है, ध्यान रखना है, वांडी वास का युद्ध कब हुआ था, चलिए आंसर किजिए फटा फट से और देखे प्रत्यक इस्ट्रेंट को आंसर करना है और सेशन के लाश्ट में बिल्कुल इमंदारी पुर्वग अपना अपना स्कोर देना है तो वांडी वास का यूद कब हुआ था सही जबाब है 1760 में होता है बेदरा का यूद कब हुआ था चलिए आंसर किजिए बेदरा का यूद कब हुआ था तो इसका सही जबाब है 1769 में बेदरा का यूद होता है ध्यान रखना है और वांडी वास का यूद 1760 में खालसा पंद की अस्थापना किस ने किया था चलिए 23 के लिए आंसर करेंगे अभी हमने आपको थोई दर पहले बताया खालसा पंद के अस्थापना कभी किया गया था 1699 में किस के द्वारा तो सिखों के दसवे गुरू गुरू गोविन सिंग के द्वारा तो ध्यान रखना है आगे दिखिए इलवट बील विवाद किसके काल में हुआ था चलिए आंसर करेंगे इलवट बील विवाद किसके काल में हुआ था तो 24 का आंसर क्या है तो इसका सही जबाब है लौड रिपन के काल में हुआ था इलवट बील विवाद फ्रांसिसियों और अंग्रेज के बीच वांडी वास के युद में अंग्रेजी सेना करनेत्रित्व किसने किया था तो देखिए फ्रांसिसियों और अंग्रेज के बीच में हुआ था वांडी वास का युद कब हुआ था वांडी वास का युद तो अभी हमने आपको बताया 1760 में और इसमें अंग्रेजी सेना का नित्रित्व किया था आयर कूट ने प्रथम करनाटक युद 1746 से 48 इसकी समाप्ति किस संधी के माध्यम से हुई थी से लिए फड़ापट से आंसर बताएंगे तो दिके प्रथम करनाटक युद की समाप्ति हुई थी एक्स लाउ साप्यल की संधी से एध्यान रखना है प्लासी के युद जो कि 23 जून 1757 में होता है इसमें अंग्रेजी सेना का नित्रित्व किस ने किया था सोच समझकर आंसर करना है अभी हमने आपको बताया है तो इसका आंसर जोई बच्चे लाइब चेट में रोवर्ड कलाइब को दिये है आपका बिल्कुल सही जबाब है और बक्सर के युद में किसने नेत्रित्व किया था हेक्टर मुन्रो ने भारत में अस्थाई बंदोबस्त किसने लागो किया था बिल्कुल टॉप लेवल का प्रस्ण है फटा पट्चे आंसर करेंगे और आप लोग डेली क्लास को अटेंड करें तो याद कर लिजे भारत में अस्थाई बंदोबस्त को किस ने लागो किया था तो लौड कार्णवालिस ने लागो किया था गुरु गोविन सिंग का निधन कहां पर हुआ था देखे गुरु गोविन सिंग का जन्म भी पूछा आता है तो आप लोग कमेंड करके बताएंगे गुरु गोविन सिंग का जन्म कब होता है और कहां पर होता है तो निधन कहां हुआ था याद कर लिजे नांदेड में निधन हुआ था चलिए आगे बढ़ते हैं तीस नमबर में है पिंडारियों का दमन किसने किया था चलिए आंसर करेंगे फटापट से पिंडारियों का दमन किसने किया था तो दीखे इसका सही जवाब है लौड हैस्टिंग ने नरबली पर्था पर रोक किसने लगाया था तो याद कर लिजिए नरबली पर्था पर रोक किसने लगाया था तो लौड हाडिंग पर्थम ने भारत में सती पर्था का अंत इस प्रसन पर सबसे पहले आप लोग इस्टार लगा लिए एकजाम के लिए बहुत ही इंपोर्टन प्रसने है देखे भारत में सती पर्था का अंत पुछे तो डेट भी याद राखना है कई बार एक्जाम में पूछा गया है 1839 में होता है किस गवर्नर जन्रल के द्वारा किया गया था चलिए आंसर करेंगे 32 के लिए फटापट से तो याद कर लिजे सती परथा का अंत होता है 1839 में किस के सासनकाल में याने किस गवर जियम बैंटिक के द्वारा हुआ था और इसमें सायोग किया था राजा राम मोहन राय ने ये भी पूछा आता है कि इसमें सायोग किस ने किया था तो राजा राम मोहन राय ने ध्यान रखना है राजा राम मोहन राय को भारतिय पुनर जागरन का पिता कहा जाता है सिराज दौला के प्रमुक सिनापति कौन थे तो देखे इसका आंसर जोई बच्चे मिर जाफर को दिये हैं आपका बिल्कुल सही आंसर है श्री रंग पटनम में स्वात अंतरता का विरिक्ष किसने लगवाया चलिए चौतिस के लिए आंसर बताएंगे तो देखे स्री रंग पटनम में स्वात अंतरता का विरिक्ष किसने लगवाया तो टीपू सुल्तान याद रखना है किसने टीपू सुल्तान ने तृतिय करनाटा की उद जोकी 1758-63 में होता है किस संधी के द्वारा समाप्त हुई चलिए 35 के लिए फटापट से आंसर बताएंगे तो ये होता है पेरिज की संधी के तहत समाप्त होता है तिरतिय करनाटा की उद याद रखना है टीपू सुल्तान ने रालधानी कहां अस् चलिए तीपू सुल्तान ने राजधानी कहां अस्थापित किया था तो याद कर लेजिए श्री रंग पटनम स्वर्न मंदिर की नीव किस ने रखा था तो सोच समझ कर आंसर देना है और जिसने अभी जग सेशन को लाइक ने किया है फटा फटाफट से आप सभी सेशन को तो स्वर्ण मंदिर की नीव किस ने रखा था इसका सही जबाब है साई मिया मीर डी ओप्षिनिस प्रस्ण का बिल्कुल सही जबाब है सिक धर्म के अंतिम गुरु कौन थे अंतिम बोले थो दस्वे गुरु चलिए आंसर किजिए सिक धर्म के अंतिम गुरु कौन थे तो ये है गुरु गोविन सिंग टीपू सुल्तान की मिर्थियू कब होती है ये भी प्रस्ण आप लोगों के लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो याद कर लेजिए टीपू सुल्तान की मिर्थियू होती है कब तो 1799 में किस युद में तो चौथे आंगल मैसुर युद में युद का भी नाम याद राखना है चौथे आंगल मैसुर युद में 1799 में टीपू सुल्तान की मिर्थियू होती है गुरु गोविन सिंग का जन्म कब हुआ था अभी हमने आपसे पूछा था कि गुरु गोविन सिंग का जन्म कब हुआ था तो देख लिजे इसका आंसर क्या होगा तो गुरु गोविन सिंग का जन्म होता है 1666 में ध्यान रखना है और 1699 में इन्हों ने खालसा पंद की अस्थापना की थी फूट डालो राज करो निती किसने सुरू की तो फूट डालो राज करो ये निती सुरू किया था लौड करजन ने बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाव कौन था देखे बक्सर का युद्ध होता है 1764 में और उस समय बंगाल का नवाव था मिर जाफर याद रखना है बी ओप्सन बिलकुल सही जबाब है अंग्रेजों को किस संधी के अधार पर बिहार ओडिशा एवं बंगाल का दिवानी प्राप्त हुई बहुत इंपोर्टन प्रसन है आंसर करेंगे ये आज के सेशन का अखरी प्रसन है तो दीके इसका सही जबाब है इलहाबाद की प्र कि अधार जब जबड़ झाल में ये जब बड़ोर्टन प्रसन है